लॉकडाउन में गरीबों के मसीहा बने एक्टर सोनू सूद ने करीब 12,000 प्रवासी मजदूरों को बस के जरिए उनके घर पहुंचाया। कुछ महीने पहले हर तरफ सोनू सूद को उनके नेक कामों के लिए याद किया जा रहा था। इन संकट के दिनों में जहां लोग घर में बैठकर अपने आप को सेफ रख रहे थे, तो वहीं सोनू सूद हजारों की भीड़ में जाकर लोगों को सही सलामत बसों में बैठाकर उनके घर पहुंचाने में मदद कर रहे थे। हर तरफ सोनू सूद को भगवान माना जा रहा था, लेकिन सोचा है आपने कि ऐसा सोनू सूद ने क्यों किया? क्योंकि वो भी कभी को ऐसे ही वक्त से गुजर चुके हैं। जी हाँ, सोनू सूद ने एक इंटरव्यू में बताया कि 22-23 साल पहले वो भी प्रवासी मजदूरों की तरह मुंबई आए थे। सोनू सूद ने बताया कि लाखों लोगों की भीड़ में बसा मुंबई में उस रात मुझे बहुत अकेलापन लगा। सोनू ने बताया कि जब मैं मुंबई आया तो कुछ दिन बाद मेरा जन्मदिन आया, लेकिन किसी एक शख्स ने भी उन्हें बर्थडे विश नहीं किया। रात हो गई तो लोखंडवाला के पुल पर आकर रो रहे थे। अकेलेपन को याद कर आंखों में आंसू लेकर सोनू सूद उस पुल पर रो रहे थे। उसी रात उनके माता-पिता और बहन ने विश किया और उन्हें लगा कि सोनू सूद दोस्तों के साथ जन्मदिन सेलिब्रेट कर रहे होंगे, लेकिन उनके पास कोई एक शख्स नहीं था। सोनू सूद ने तब से ठान लिया था कि ये दिन कभी को पूरा देश मिलकर सेलिब्रेट करेगा और आज पूरे देश के लोग सोनू सूद के जन्मदिन पर बधाई देते हैं। सोनू ने बताया कि उन्होंने अपने करियर में बहुत संघर्ष किए, पैसों की तंगी में कभी रोटी नहीं खाते थे। पाँच हजार रुपए लेकर मुंबई आए थे और चार सौ रुपए में वो मुंबई पहुंचे थे। सोनू ने बताया कि मैं पहली बार मुंबई बिना रिजर्वेशन टिकट के ट्रेन से आया था। मैं ट्रेन के दरवाजे पर खड़े होकर और बाथरूम बगल में सोकर मुंबई पहुंचा था। मुझे पता है कि संघर्ष क्या चीज होती है। सोनू को लगा था कि मैं मुंबई सिटी में घूमूंगा तो कोई ना कोई देखकर मुझे काम दे देगा, मुझे अपने प्रोजेक्ट में शामिल कर लेगा, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ। सोनू ने बताया कि आज मैं अपने माता-पिता के आशीर्वाद के कारण ही यहाँ पर हूँ। सोनू सूद ने 1999 में तमिल फिल्मों से अपने करियर की शुरुआत की थी और अब तक वो कई सुपरहिट फिल्में दे चुके हैं। तो सोनू सूद को लेकर आप भी कमेंट जरूर करें। MILAM NEWS report.